Bigg Boss 18 के घर के अंदर गुंडा क्रिमिनल रजत दलाल, जो कि अपनी बातों से दूसरों को डराने की कोशिश कर रहे हैं, अपने एक्शन से दूसरों को डराने की कोशिश करने वाले रजत दलाल विवियन डिसेना से खाते हैं पूरी तरह से खौफ। जी हाँ, विवियन डिसेना से आप पूरी तरह से डरने लगे हैं। क्यों और किस वजह से गिरी है वे रजत दलाल पर सबसे बड़ी गाज, ये बात आप सभी दर्शकों को बताएँगे दोस्तों हम आपको आज के खास रिपोर्ट में। लेकिन इससे पहले अगर अभी तक आपने हमारे YouTube channel quick TV news को आपने सब्सक्राइब नहीं किया है दोस्तों, तो सबसे पहले Quick Tv News को आप सब्सक्राइब कर लें। बेल आइकन के घंटे को आपने नहीं दबाया है दोस्तों, तो बेल आइकन के घंटे को आप जरूर दबा लें। आपको बताना चाहते हैं रजत दलाल जो कि Bigg Boss 18 के घर के एक ऐसे कंटेस्टेंट हैं जो वो करना चाहते हैं वो ये मंच अलाउ नहीं करता, और इस मंच पर जो नहीं करना चाहते थे वो उन्हें करना पड़ रहा है। उनकी जुबान कुछ कुछ कह रही है, उनके दर्शक जो हैं उनकी सोच जो है वो कुछ और ही कह रही है। पूरी तरह से कंफ्यूज पर्सनालिटी बन चुके हैं विवियन रजत दलाल। रजत दलाल के पास जो है इमोशंस को कंट्रोल करने की पावर ही नहीं। रजत दलाल के पास एक प्रॉपर स्ट्रेटेजी नहीं। रजत दलाल कभी इस डाल पर तो कभी उस डाल पर। रजत दलाल पूरी तरह से कंफ्यूज पर्सनालिटी। अब हम ये बात कहेंगे तो उनके फैंस जो है हमसे नाराज हो जाएँगे, हमसे जो है बहुत ही आ, मतलब नाराजगी जाहिर हम पर करते हुए नजर आएँगे। लेकिन ये बात सच है, ये बात सच है। और इसका एक छोटा सा नमूना हमने लाइव फीड के दौरान जो है वो देखा, जहां पर रजत दलाल अविनाश और साथ ही साथ यहाँ पर जो विवियन डिसेना है उनके साथ जबरदस्त तरीके से वो लड़ते हुए झगड़ते हुए जो है वो दिखे। अब लड़ते झगड़ते तो वो दिखे ही दिखे, लेकिन अब यहाँ पर कुछ ही समय बाद जो है वो उनकी तारीफों के पुल बांधते हुए नजर आए। अब यहाँ पर उन्हें अपने इमोशंस की कोई मतलब इमोशंस का कंट्रोल उनके पास है ही नहीं, और या तो वो विवियन डिसेना से पूरी तरह से डर चुके हैं, क्योंकि विवियन डिसेना टाइम गॉड हैं, उनके पास एलिमिनेशन की पावर है, नॉमिनेशन की पावर है और किसी को किसी को दंड देने की पावर है। अब शायद उससे डर कर विवियन डिसेना के पक्ष में बोलते हुए नजर आ रहे हैं यहां पर कोई और नहीं बल्कि रजत दलाल। रजत दलाल सारा की सारा से जो है विवियन की तारीफ करते हुए कह रहे हैं कि वो उनका पर्सनल आइटम है, पर्सनल आइटम आपको चोरी नहीं करना चाहिए था। वो कितने मेहनत से जो है पैसे से जो है वो कमा कर लेकर आए होंगे और उनको आपने पर्सनल आइटम्स को चोरी किया, और पर्सनल आइटम को मैं होता तो चोरी नहीं करता। इसमें मैं विवियन डिसेना का पूरी तरह से साथ हूं।
यहां पर रजत दलाल के दिमाग में क्या चल रहा है, रजत दलाल क्या सोच रहे हैं, वो कहीं ना कहीं उनकी सोच जो है उनकी डरी सहमी सहमी शख्सियत को जो है वो बता रही है और वो विवियन डीसेना की तारीफों के पुल बांधते हुए नजर आ रहे हैं। तो ये सबसे बड़ा ड्रॉबैक है रजत दलाल का। रजत दलाल सिर्फ और सिर्फ धमकी देकर, डरा कर रखना चाहते हैं कंटेस्टेंट्स को, लेकिन कंटेस्टेंट कमबख्त डरना ही नहीं चाहते इस बार के। यही सबसे बड़ा प्रॉब्लम है रजत दलाल का। और रजत दलाल के पास अब कुछ है नहीं, करणवीर मेहरा के पास अब कुछ है नहीं, शिल्पा के पास अब कुछ है नहीं, तो अब ये लोग क्या हैं, ये लोग अपना गेम इधर उधर उधर इधर जो है वो पलटते रहते हैं। गेम अगर कोई अच्छा खेल रहा है तो पूरा का पूरा विवियन का ग्रुप जो है वो अच्छा खेल रहा है।